हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे the nine S and ten S complement. देखिए 9s और 10s complement क्या होता है, उसके पहले number system जो होते हैं आपके डेसिमल, बाइनरी, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल, वो सब हम लोग पढ़ चुके हैं। वो सारी लेक्चर अवेलेबल है चैनल पे और आई बटन में भी मैं डाल दूंगा प्लेलिस्ट का लिंक। तो पहले आप number system के बारे में पढ़ लीजिएगा, उसके बाद मैंने जो कन्वर्जन बताया है वो भी आप कर लीजिएगा, ठीक है। आज हम लोग जो बात करते हैं 9s and 10s complement की, कि 9s and 10s complement क्या होते हैं और किस number system में होते हैं और इनका क्या यूज होता है। तो today we will start with 9s complement and after that we will study 10s complement. तो देखिए पहली बात तो यह है कि चाहे 9s complement की हम बात करें चाहे 10s complement की, ये किस number system में ये सारी कार्रवाई होती है या किस number system में ये एग्जिस्ट करते हैं। ये एग्जिस्ट कर, करते हैं decimalnumbersystem में। decimalnumbersystem, वही number system जो हम लोग ऑर्डिनरीली यूज करते हैं। तो पहली चीज़ तो ये आपको क्लियर होना चाहिए कि 9s और 10s complement जो है decimalnumbersystem में यूज होते हैं, ठीक। अब सेकेंड बात आती है कि 9s complement क्या होता है या हम कैसे निकालेंगे और उसका क्या यूज होता है। तो देखिए 9s complement क्या होता है कि इसको बहुत ही सिंपल है इसको कैलकुलेट करने का तरीका। मान लीजिए हमने आपको कोई क्वेश्चन, कोई नंबर दिया, सपोज कीजिए 25, और हमने कहा 25 का आप जो है 9s complement निकालिए, कॉम्प्लीमेंट आपको निकालना है। तो आप क्या करेंगे, जो भी नंबर गिवन है जैसे उसके हर एक डिजिट को अलग-अलग, मतलब 25।
देखिए मान लीजिए आपको 25 दिया हुआ है और उसका 9s complement निकालना है, तो पहले हम 2 और 5 को हमने डिजिट को अलग अलग लिख लिया और हर एक डिजिट को इंडिविजुअली 9 में से हम माइनस करेंगे।
तो जब आप माइनस करेंगे तो देखिए 9 में से 5 गया 4 और 9 में से 2 गया 7, ठीक है। तो ये जो 74 आया ये आपका कहलाएगा 9s complement of 25, 9s complement of 25। अब मान लीजिए इसी तरह अगर हम एक और क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, और मान लीजिए इसमें आपको नंबर दिया हुआ है 9s complement निकालने के लिए 6291 और इसका हमें 9s complement निकालना है। Find the 9s complement of this number. तो हम क्या करेंगे, पहले हम डिजिट्स को अलग-अलग लिखेंगे 6 2 9 1 और हर एक डिजिट को इंडिविजुअली 9 से हम 9 से माइनस करेंगे। तो इधर हम 9 में से 1 गया आठ, नौ में से नौ गया ज़ीरो, नौ में से दो गया सात, नौ में से छः गया तीन। तो ये जो थ्री सेवन ज़ीरो एट आया, ठीक है, decimalnumbersystem में, ये थ्री सेवन ज़ीरो एट क्या कहलाता है? ये कहलाता है nine S complement of the given number. ठीक है, टेन हमने लिख दिया क्योंकि ये decimalnumbersystem में। तो इस तरह आप किसी भी number system का, किसी भी नंबर का जो डेसिमल नंबर आपको दिया हुआ है, आप उसका 9s complement निकाल सकते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं और इसमें हम लोग देखते हैं डेसिमल वाला क्वेश्चन लेते हैं जिसमें डेसिमल, डेसिमल पॉइंट इंक्लूडेड हो। तो मान लीजिए हमने ये लिया three seventy four point six eight और find the 9s complement of this number. ठीक है, तो इसमें वही मेथड लगाएंगे जो अभी तक करते आए हैं। हर एक डिजिट को पहले हम अलग-अलग लिख लेंगे, three seven four point six eight. अब इन हर एक डिजिट को इंडिविजुअली अलग-अलग हम नाइन से माइनस करेंगे। ठीक है, तो जब आप नाइन से माइनस करेंगे, नौ में से आठ गया एक, नौ में से छः गया तीन, ये पॉइंट आ जाएगा, नौ में से चार गया पाँच, नौ में से सात गया दो, नौ में से तीन गया छः। तो ये जो आ गया आपका six twenty five point three one decimal में, क्योंकि decimalnumbersystem में ही नाइन एस और टेन एस कॉम्प्लीमेंट होते हैं, ये आ गया आपका आंसर। तो इस तरह किसी भी number system, किसी भी डेसिमल नंबर का अगर 9s complement निकालना है तो आप यही मेथड जो है अडॉप्ट करेंगे कि उसके हर एक डिजिट को सेपरेटली इंडिविजुअली आप नाइन में से माइनस कर देंगे। ठीक, now we come to the ten S complement. तो देखिए 10s complement क्या होता है कि 10s complement is equal to the 9s complement plus one. तो 9s complement कैसे निकालते हैं किसी नंबर का, ये तो अभी हम लोग देख चुके हैं। अब 10s complement निकालने के लिए हम 9s complement निकालेंगे और वन ऐड कर देंगे उस नंबर के 9s complement में। अब एग्जाम्पल से देखिए, मान लीजिए हमने क्वेश्चन दिया आपको कि सिक्स टू फाइव ज़ीरो और इसका कह रहा है फाइंड द 10s complement. ठीक है, find the 10s complement of this number या गिवन नंबर। तो पहले हम नाइन एस निकालेंगे। नाइन एस निकालने के लिए क्या करेंगे, सिक्स टू फाइव ज़ीरो, हर एक डिजिट को सेपरेटली हम नाइन में से माइनस कर देंगे। ठीक है, तो इधर नौ में से जीरो गया नौ, नौ में से पाँच गया चार, नौ में से दो गया सात, नौ में से छः गया तीन। तो ये क्या आया? ये आ गया 9s complement. ठीक, अब इसमें हम क्या करेंगे, वन ऐड कर देंगे। तो जब हम वन ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नौ एक दस, ज़ीरो हासिल इधर हो जाएगा पाँच, फिर सात, फिर तीन। तो ये थ्री सेवन फाइव ज़ीरो जो आया ये कहलाएगा 10s complement of the given number. Given number का 10s complement ये आ गया। ठीक, अब मान लीजिए कि और एक आध एग्जाम्पल हम लेते हैं ताकि 10s complement हमको एकदम क्लियर हो जाए। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इनका क्या यूज़ है। तो मान लीजिए आपको गिवन नंबर दिया हुआ है ज़ीरो वन टू थ्री। अब इसमें देखिए, अगर हम अगर अपने पुराने मेथड से इसको हम करते हैं कि ज़ीरो वन टू थ्री दिया हुआ है और हम क्या करते हैं कि इसका हमको 10s complement निकालना है, तो हमने क्या किया, हमने सारे डिजिट्स को अलग अलग लिखा ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक, और इनको इंडिविजुअली नाइन में से माइनस कर देंगे। अभी देखिए इसमें हम आपको बताएंगे ऐसे कर रहे हैं तो क्या गलती होगी। नौ में से तीन गया छः, नौ में से दो गया सात, नौ में से एक गया आठ और नौ में ज़ीरो गया नौ। ठीक, तो ये क्या आया, ये तो आया पुराने मेथड से अपना 9s complement. ठीक, अब 10s complement के लिए इसमें हम वन ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा नौ हज़ार आठ सौ सतहत्तर, नाइन एट डबल सेवन। ये हो गया अभी तक जो हम लोगों ने मेथड पढ़ा है उसके हिसाब से इसका 10s complement. ठीक, लेकिन ये इसमें गलती है। ठीक है, इसमें क्या गलती है, नंबर को आप ध्यान से देखिए, जो क्वेश्चन हमको दिया हुआ है ज़ीरो वन टू थ्री जो नंबर दिया हुआ है, इसमें इस ज़ीरो का, इस ज़ीरो की अब जो हम बात कर रहे हैं इसकी क्या सिग्निफिकेंस है भाई। अगर किसी भी डिजिट्स में ज़ीरो वन टू थ्री में इस ज़ीरो का क्या सिग्निफिकेंस है, कोई यूज़ नहीं है। ठीक है, तो जब भाई ज़ीरो वन टू थ्री आप लिखिए तब भी वो वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री हुआ, आप वन टू थ्री लिखेंगे तब भी वो वन हंड्रेड ट्वेंटी थ्री हुआ। तो इसका मतलब इस ज़ीरो का कोई यूज़ नहीं, इसको हम हटा देंगे यहाँ से। ठीक, ये हटा दिया हमने, ये हटा दिया, और जब ये ज़ीरो नहीं रहेगा तो फिर ये जो नाइन में से ज़ीरो हमने पूरा इसको इरेज कर दे रहा है। ठीक है, इनका कोई यूज़ नहीं है। अब जो आएगा आपका एट सेवेंटी सिक्स, वो सही आंसर हुआ, वो हुआ 9s complement, और वन ऐड कर देंगे एट सेवेंटी सेवन, वो आ गया आपका 10s complement. तो 9s और 10s complement में ये सब चीज़ें जो है आप ध्यान रखिएगा। अब मान लीजिए एक पॉइंट वाला क्वेश्चन लेते हैं, zero point three two six seven दिया हुआ है और इसका कह रहा है कि 10s complement निकालिए। तो मेथड वही रखेंगे, ज़ीरो पॉइंट हमने पॉइंट लगाया, थ्री टू सिक्स सेवन लिख लिया। अब इसके बाद हर एक डिजिट को इंडिविजुअली नौ में से माइनस करेंगे। नौ में से सात गया दो, नौ में से छः गया तीन, नौ में से दो गया सात, नौ में से तीन गया छः, ठीक। तो ये क्या आया, ये तो आ गया आपका नाइन एस कॉम्प्लीमेंट गिवन नंबर का, और इसमें हम वन ऐड कर देंगे तो हमारा टेन एस कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, ठीक, zero point six seven three three, ठीक है। ये ऐड कर दीजिए ज़ीरो पॉइंट, देखिए ये हम ये कह रहे थे कि ये गलती मत कीजिएगा कि उसमें वन ऐड किया तो one point six seven three two आ गया, ये नहीं करना है आपको। जो एल एस बी या लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट है आपकी, उसमें वन ऐड करके ये आपका सही आंसर आया zero point six seven three three. This is the ten S complement of the given number. अब हम लोग बात करते हैं कि नाइन एस और टेन एस कॉम्प्लीमेंट का क्या यूज़ होता है। मतलब कि अभी जो decimalnumbersystem में हमने नाइन एस और टेन एस कॉम्प्लीमेंट निकाला सीखा है, इसका क्या यूज़ है। तो now we write use of ten, use of complement nine S and ten S complements, use of nine S and ten S complement, इनका क्या यूज़ है। तो देखिए इन द सब्ट्रैक्शन, जब कोई भी दो नंबरों का हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो हम नाइन एस और टेन एस कॉम्प्लीमेंट की मदद से भी दो नंबरों का सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं। मान लीजिए आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कि eighty three minus twenty five आपको करना है, तो सिंपल मैथमेटिक्स से अगर हम ये माइनस करेंगे तो एट, ये आपको nine S and ten S complement से इसको करना है। मान लीजिए eighty three minus twenty five nine S से और फिर eighty three minus twenty five ten S complement से, तो क्या होगा कि अगर इसको हम नॉर्मली करेंगे सिंपल मैथमेटिक्स से अपनी, तो एट्टी थ्री में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दिया, ये आ गया आपका फिफ्टी एट आंसर आ गया, ठीक। लेकिन हमको यही आंसर कैलकुलेट करना है नाइन एस कॉम्प्लीमेंट की मदद से और टेन एस कॉम्प्लीमेंट की मदद से। तो अब सब्ट्रैक्शन कैसे परफॉर्म करते हैं नाइन एस और टेन एस की मदद से, इसको हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्योंकि अभी अगर करेंगे तो ये वीडियो लेक्चर काफ़ी लेंदी हो जाएगा आपका। तो आई होप कि आपको नाइन एस और टेन एस कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करना आ गया होगा। अगर इसके बारे में कोई भी आपको क्वेरी है या सजेशन है तो आप कमेंट लाइन में उसको कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो चैनल पे अवेलेबल हो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। Thank you.